ओम शांति। आज दिनांक तीन सितंबर 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो शिक्षाएँ दी, उनका मनन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, शरीर पर कोई भरोसा नहीं, इसलिए जो शुभ कार्य करना है वह आज कर लो, कल पर नहीं छोड़ो। मीठे बच्चे, शरीर पर कोई भरोसा नहीं, इसलिए जो शुभ कार्य करना है वह आज कर लो, कल पर नहीं छोड़ो। अर्थात बाबा आते हैं संगम युग पर, हम बच्चों को एडॉप्ट कर अपना बच्चा बनाते और सत बाप सत ज्ञान सुनाते, श्रेष्ठ श्रीमत देते, कर्म अकर्म विकर्म के गुह्य राज बताते। तो बाबा कहते, इस शरीर पर भरोसा नहीं करना, चाहे बच्चा हो चाहे बूढ़ा हो या हो जवान, कोई भी कभी भी देह त्याग सकता है, क्योंकि यह घोर कलयुग है, रावण राज्य है, यहाँ शरीर का भरोसा नहीं। इसलिए जो भी शुभ कार्य श्रेष्ठ कार्य करने हैं उस कार्य को आज और अभी कर लो। मम्मा भी कहती थी, हर घड़ी अंतिम घड़ी समझकर पुरुषार्थ करो कि आज हैं कल नहीं, तो कल हम नहीं होंगे तो हमें क्या पद प्राप्त होगा, यह चेक करो, फिर कर्म करो, तो श्रेष्ठ कर्म होंगे, शुभ कर्म होंगे। शुभ कार्य बाबा बताते, सबसे पहला शुभ कार्य है खुद को आत्मा समझ पिता परमात्मा को याद करना और सर्व आत्माओं को एक बाप का परिचय देकर सर्व आत्माओं को सुख शांति आनंद प्रेम पवित्रता का वर्षा दिलाना, अर्थात बाबा के वर्षे का अधिकारी बनाना। इसीलिए बाबा कहते, मामेकम याद करो, मुझे याद करो तो मैं तुम बच्चों को वर्षा दूंगा। बाबा बच्चों को सदा समझाते रहते हैं, मामेकम याद करो और कोई भी नाम रूप को नहीं याद करो। साकार मनुष्यों के फोटो आदि जन्म जन्मांतर इकट्ठे करते आए हो, उपासना करते आए हो, देवताओं आदि के चित्र रखना यह भी तुम्हारा छूट जाता है। जिस प्रकार ब्रह्मा बाबा कोई फोटो नहीं खिंचाते थे, कहते थे संबंध रखो निराकार से, विचित्र को याद करना है तो चित्र की दुनिया से खुद को उपराम कर लो। तो भक्ति मार्ग में आत्माएं बाप को याद करती हैं, शरीर को तो तब याद करते हैं जब देह अभिमानी बनते हैं।
बाप घड़ी घड़ी कहते हैं अपने को आत्मा समझ, मुझ बाप को याद करो, क्योंकि आत्मा ही पतित दुखी बनी है। आत्मा ही कहती है मैं महाराजा थी, अब रंग बनी हूं। तुमको अब स्मृति आई है हम बाबा के बच्चे हैं, बाप से हमने वर्षा पाया था। अब बाबा कहते हैं सबको बाप का परिचय दो, इस जैसा शुभ कार्य और कोई है नहीं। इस शुभ कार्य में देरी नहीं करना चाहिए। शरीर पर तो भरोसा नहीं, बाबा कहते ना जवान ना बूढ़े ना बच्चे, इसलिए जो कुछ भी करना है सो आज और अभी कर लो। आज करते करते बाबा कहते काल ना खा जाए, काल खा जाएगा फिर बहुत पछताना पड़ेगा। प्रश्न किया बाबा ने, अपना खाना आबाद करने अर्थात मालामाल होने की युक्ति क्या है? अपना खाना आबाद करने अर्थात मालामाल होने की युक्ति क्या है? उत्तर में बाबा कहते शिव बाबा को अपना वारिस अर्थात बच्चा बना दो, वह तुम्हें 21 जन्मों के लिए मालामाल कर देंगे। यह एक ही है जो सबका बच्चा बन सबका खाना आबाद कर देते हैं। परंतु कई डरते हैं, समझते हैं शायद सब कुछ देना पड़ेगा। बाबा कहते डरने की बात नहीं है, तुम अपने बच्चों आदि को संभालो, उनकी पालना करो, परंतु याद इस बच्चे को करो तो तुमको लाल कर देगा। अगर इस बच्चे पर बलि चढ़े तो तुम्हारी बहुत सेवा करेगा। बाबा सदा यही श्रीमत देते कि घर गृहस्थ में रहते सर्व जिम्मेवारियों को निभाते हुए एक बाप को याद करो, निमित्त होकर कर्म करो। सदा यह समझो कि मैं ट्रस्टी हूं, मुझे यह जो अंतिम मर्जीवा जन्म प्राप्त हुआ है, यह जन्म उस भगवान द्वारा उस भगवान की सेवा अर्थ प्राप्त हुआ है। भक्ति में कहते भी थे, तन मन धन सब कुछ तेरा तुझको अर्पण। तो बाबा समझाते कि यह अभी संगम पर तुम अपने को पूरा पूरा बाबा पर बलि चढ़ा देते हो, इसी का गायन है, इसी की स्मृति होती है। तभी बच्चे कहते हैं तन मन धन सब कुछ तेरा तुझको अर्पण। तो बाबा पर जब हम पूरा पूरा बलि चढ़ जाते हैं, पूरा पूरा विल हो जाते हैं, तो बाबा हमें विल पावर देते हैं। उस आधार पर हम लक्ष्य को धारण कर, लक्षण धारण कर, हम लक्ष्मी नारायण के समान बन जाते हैं। अतः ब्रह्मा बाप ने जिस प्रकार एक सेकंड में झाटकू बनकर अपना सब कुछ यज्ञ में न्योछावर कर दिया और फिर उन्हें विल पावर प्राप्त हुई और नंबर वन पद प्राप्त हुआ, तो ऐसे ही बाबा कहते तुम बच्चों को भल संभालो, अपनी सारी जिम्मेवारियां निभाओ, पर याद एक बाप को करो, एक बाप पर बलि चढ़ो, एक बाप को अपना वारिस बना लो, तो वह तुम्हें 21 जन्मों के लिए मालामाल अर्थात स्वर्ग की बादशाही दे देंगे। बाबा हमें समझाते हैं, लौकिक संबंधी तुम्हारा कोई कल्याण करने वाला नहीं है। यह शिव बाबा अब तुम्हारा बच्चा बनते हैं, कहते हैं तुम मुझे वारिस बनाओ तो मैं तुम्हारी सेवा करूंगा। इसलिए बाबा पूछते भी हैं आपको कितने बच्चे हैं? मुझ शिव को अपना बच्चा बनाया तो मालामाल हो जाएंगे 21 जन्मों के लिए। कन्या तो अपने घर जाती है, बच्चे के लिए कितना हैरान होते हैं। बच्चा नहीं होता तो दूसरी तीसरी शादी भी कर लेते हैं। बाप कहते हैं वह लौकिक बच्चे तो तुम्हारी कुछ भी सेवा नहीं करेंगे। यही एक सच्चा सच्चा बच्चा है, एकदम खाना आबाद करने वाला। परंतु कई डरते हैं कि सब कुछ देना पड़ेगा, क्या होगा? तो बाबा समझाते बच्चों की पालना करो, घर गृहस्थ में रहो, परंतु बुद्धि से मुझ एक बाप को याद करो, यह तो तुमको लाल बना देंगे। बाबा कहते भक्ति में काशी मंदिर में जाकर बलि चढ़ते थे, समझते थे जीवन मुक्ति मिलेगी, पर वास्तव में बात है अभी संगम की। तुम बच्चे पूरा पूरा बलि चढ़ते हो और बाबा से तुम्हें स्वर्ग में बादशाही मिलती है, हीरे जवाहरात के महल मिलते हैं। तो बाबा कहते वही स्मृति तुम ब्राह्मणों को अभी बाबा आकर कराते हैं, तो तुम बच्चे लक्ष्य समान लक्षण धारण करते हो। बाबा कहते देखो कुटुंब आदि सब मकड़ी की जाल के समान है, जाल में तुम बच्चे खुद ही फंसते जाते हो। बाप आकर रावण रूपी मकड़ी की जाल से निकालते हैं। सतयुग में ऐसे नहीं कहेंगे, यहां भी आपे ही अपनी जाल में फंस मरते हैं। बाबा कहते यह है ही रावण राज्य, कितनी बड़ी बड़ी रावण की जाल है सारी सृष्टि पर। सभी शोक वाटिका में बैठे हैं, इस रावण जाल में सब साधु संत आदि फंसे हुए हैं। अब बाप कहते हैं इन सब को भूल अपने को आत्मा निश्चय करो।
और सबको यही रास्ता बताते रहो, यह सृष्टि चक्र का राज तुम बच्चों के सिवा कोई दूसरा बता नहीं सकता। बाप कहते हैं इन सबको छोड़ मामे कम याद करो, याद से ही तुम्हारे सब पाप मिट जाएंगे। शुभ कार्य में देरी नहीं करनी चाहिए। बाबा कहते तीन पेर पृथ्वी के देकर रूहानी हॉस्पिटल खोलो, उसमें कितनों का कल्याण होगा। बाबा कहते एवजा तो मिलता है ना, तो बाबा का परिचय देना है, देही अभिमानी होकर रहना है, मन मना भव का मंत्र एक दो को सुनाते रहना है। आगे बाबा कहते जहां भी बैठो मुझे याद करो, फिर सर्विस भी करनी चाहिए। मंदिरों में बहुत भक्त आते हैं, बस यह चित्र पीठ पर लगा दो, बाप का परिचय देते रहो। युक्तियां बाबा बहुत बतलाते हैं, शमशान में जाकर समझाओ। निराकार बाप की महिमा और कृष्ण की महिमा। अब बताओ गीता का भगवान कौन? साथ में चित्र भी हो। सर्विस तुम बहुत कर सकते हो, फीमेल करें व कोई कुमारी करे तो अहो सौभाग्य। कन्या तो सबसे अच्छी, कन्याओं का कन्हैया बाप है निराकार। कन्हैया कृष्ण नहीं था, यह बाप है। बाप को ख्याल आता है कि बच्चों को कैसे सिखलाऊं। कल्प पहले भी ड्रामा अनुसार ऐसे ही समझाया था, आज फिर बाबा कहते समझाता हूं, तो तुमको अभी अंधों की लाठी बनना चाहिए। जिन बच्चों को परिचय मिलता है वह फिर औरों को ले आते हैं, उनका भी पुण्य होता है। अपने पास हिसाब रखो, जितना करेंगे फल तो मिलेगा ना। कोई को ले आते हैं तो उनका भी बहुत कल्याण हो जाता है। इस धंधे में बच्चों का बहुत अटेंशन चाहिए। सर्विस नहीं करेंगे तो मिलेगा क्या? सर्विस, सर्विस और सर्विस। तुम कहते भी हो हम गॉडफादर की सर्विस पर हैं, घर की सर्विस बाबा कहते भी करो। बाबा समझाते कि शिक्षा, बाप शिक्षा देते हैं, बच्चों को कभी विकार में नहीं जाने देना। अगर वह तुम्हारी अवज्ञा करते हैं तो जैसे नाफरमान वरदार हैं। बाबा सदा राय देते हैं, परंतु बहुत करके पीछे बतलाते हैं। तो बाबा कहते बच्चों को सर्विस के लिए अनेक प्रकार की युक्तियां दी जाती हैं। बाबा कहते हैं तुम अपना जो धन दौलत किसी को भी देते हो और फिर उससे वह पाप कर लेता है तो उसका दंड तुम्हारे सिर पर भी आ जाता है। इसलिए अपने तन मन धन समय संकल्प को बाबा के यज्ञ में सफल करना, बाबा की सर्विस करना। बाबा कहते ट्रेन में भी सर्विस करो, तुम बच्चों का यही धंधा है, इसी धंधे से बाबा खुश होगा और 21 जन्मों के लिए सदा सुख का वर्षा मिल जाएगा। वरदान दिया बाबा ने। वरदान में बाबा कहते अनेक प्रकार के भावों को समाप्त कर आत्मिक भाव को धारण करने वाले सर्व के स्नेही भाव। अनेक प्रकार के भावों को समाप्त कर आत्मिक भाव को धारण करने वाले सर्व के स्नेही भाव, अर्थात सर्व के स्नेही वे बनते हैं जो आत्मिक स्वरूप में रहते हैं, देही अभिमानी होकर रहते हैं। बाबा कहते हैं आत्मा अनुभव करो, सर्व को आत्मा देखो, अपनी दृष्टि वृत्ति और कृति को रूहानी बनाओ। तो रूहानी बाप हम बच्चों को इस देह भान से मुक्त कर देही अभिमानी बनाते। बाबा कहते तुम जितना जितना खुद को आत्मा समझते हो, देही अभिमानी स्थिति में स्थित होते हो, तो हर आत्मा के प्रति निस्वार्थ स्नेह जगता है, हर आत्मा के प्रति शुभ भावना शुभ कामना होती है, सर्व के प्रति शुभ चिंतन चलता है और तुम शुभ चिंतक बन जाते हो। तो बाबा कहते देह भान में रहने से अनेक प्रकार के भाव उत्पन्न होते हैं। कभी कोई अच्छा लगेगा तो कभी कोई बुरा लगेगा। आत्मा रूप में देखने से रूहानी प्यार पैदा होता है। आत्मिक भाव, आत्मिक दृष्टि, आत्मिक वृत्ति में रहने से हर एक के संबंध में आते हुए न्यारे और प्यारे रहेंगे। तो चलते फिरते अभ्यास करो, मैं आत्मा हूं। इससे अनेक प्रकार के भाव स्वभाव समाप्त हो जाएंगे और सबके स्नेह स्नेही स्वतः बन जाएंगे। तो सबके स्नेही बनने का आधार बाबा बताते खुद को आत्मा अनुभव करना, एक पिता परमात्मा की याद में रहकर सबको आत्मा भाई रूप में देखना, तो न्यारे और प्यारे भी रहेंगे। संबंध संपर्क में आने से सबको यह अनुभूति होगी कि ये कोई विशेष अवतरित आत्मा है। स्लोगन में बाबा बोले, जिसके पास उमंग उत्साह के पंख हैं उसे सफलता सहज प्राप्त होती है।
जिसके पास उमंग उत्साह के पंख हैं, उसे सफलता सहज प्राप्त होती है। अर्थात जो सकारात्मक होते हैं, जिनकी सोच सदा पॉजिटिव होती है, जो सदा आत्मविश्वास के साथ कोई कार्य करते हैं, उसके आदि मध्य अंत को जानकर कार्य करते हैं, तो उसे स्वतः और सहज सफलता प्राप्त होती ही है। अच्छा, ओम शांति।